Hello everyone, this is me Neha and you watching Boogle Bollywood. Hi Main Peeche Reh Gaya और लोग फॉलोअर्स खरीद पॉपुलर होते गए। जी हां, आपको बता दें सिंगर भूमि त्रिवेदी ने कुछ समय पहले मुंबई पुलिस में शिकायत दर्ज की थी कि उनके नाम से फेक अकाउंट इंस्टाग्राम पे बना दिया गया है जिसका गलत इस्तेमाल हो रहा है। इसी के चलते मुंबई पुलिस ने सख्त कार्रवाई शुरू की और इसी के चलते इंटरनेशनल रैकेट की बात सामने आई थी जो सोशल मीडिया पर व्यूज, लाइक्स और कमेंट बेचता है। जी हां, आपको ये जानकर हैरानी होगी कि बादशाह ने 7.2 करोड़ व्यूज खरीदे हैं 72 लाख रुपए में। अपने आप में एक बहुत बड़ी रकम है और बादशाह ऐसा कैसे कर सकते हैं, ये सभी फैंस के मन में मलाल है। लेकिन क्या कर सकते हैं, ये इंडस्ट्री है बॉस, यहाँ बहुत कुछ होता है। इसी के चलते Mika Singh ने अपनी कुछ तस्वीरें अपने सोशल मीडिया हैक पर शेयर की है और लिखा है कि मैंने सुना है कि कुछ यूट्यूबर्स, सिंगर्स और एक्टर्स यूट्यूब पर फेमस होने के लिए व्यूज़ खरीदते हैं, लेकिन ऐसा वो पहली बार देख रहे हैं। मैंने 50 से ज़्यादा मकान खरीदे हैं और मैं अपना सारा पैसा अपनी प्रॉपर्टीज़ पे इन्वेस्ट करता हूं और बाकी का 10% हिस्सा चैरिटी में दान करता हूं। जी हां, आपको बता दें कि मीका ने सीधा सीधा तंज जो है बादशाह पे कसा है और उन्होंने कहा है कि मुझे भी अपने पैसे व्यूज़ खरीदने में इन्वेस्ट करने चाहिए, तो मेरे भी आज अच्छे खासे रिकॉर्ड होते, हाय मैं पीछे रह गया। आपको बता दें कि बादशाह ने अपने गाने पागल है के लिए ये व्यूज़ खरीदे थे ताकि उसे वर्ल्ड रिकॉर्ड में शामिल किया जाए। पिछले साल बादशाह ने दावा भी किया था कि 24 घंटे में उनके इस वीडियो पे 75 लाख से ज़्यादा व्यू आए हैं। हालांकि गूगल और यूट्यूब ने इस मामले को खारिज कर दिया और बादशाह ने इस मामले पर अपनी अभी तक कोई प्रतिक्रिया नहीं दी है। इसी के साथ बॉलीवुड की लेटेस्ट अपडेट्स के लिए देखते रहिए Boogle Bollywood.